आज के वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगी professor Shonku की सीरीज़ में अगली कहानी Nakur Babu and El Dorado. कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, तो शुरू करते हैं इस कहानी की समरी मेरी यानी गरिमा की आवाज़ में। professor Shonku अपनी लैब में बैठे कॉस्मोस, जो एक मैगज़ीन है जिसमें साइंटिफिक रिसर्चेस छपती हैं, उसके लिए लिख रहे हैं। ये इनका एक हिडन प्रोजेक्ट है, कोई इसके बारे में जानता नहीं है। कॉस्मोस मैगज़ीन में कई बार इनके छपे लेख आ चुके हैं, प्रकाशित हो चुके हैं। उसी को ये अब ख़त्म करने के लिए बैठे हैं जब इनका नौकर आता है और बताता है कि कोई उनसे मिलने आया है। professor Shonku से मिलने अक्सर देश विदेश के बड़े बड़े नामी गिरामी लोग आते थे, बड़े बड़े साइंटिस्ट आते थे, इन्वेंटर्स आते थे। वो पूछते हैं कि वो आदमी दिखने में कैसा लगता है जो उनसे मिलने आया है। उनका नौकर बताता है कि कोई नकुर बाबू हैं, उन्होंने धोती कुर्ता पहन रखा है और वो बंगाली में बात कर रहे हैं। Shonku जो थे प्रोफेसर, वो सोचते हैं कि ज़रूर उनका टाइम वेस्ट करने के लिए कोई लोकल उनसे मिलने आ गया है। वो किसी भी टॉम डिक और हैरी से मिलना नहीं चाहते थे, लेकिन शिष्टाचारवश वो उनसे मिलने चले जाते हैं। उन्हें वो प्रणाम करते हैं जो आए थे नकुर बाबू, और कहते हैं कि professor Shonku इंडिया की शान हैं और वो बहुत महान साइंटिस्ट हैं और उनसे मिलना उनके लिए सौभाग्य का कारण है। फिर professor Shonku से वो बोलना शुरू करते हैं अपने आने का कारण। सबसे पहले वहीं पर एक मैगज़ीन रखी हुई थी उनके टेबल पे professor Shonku के, और ये कहते हैं कि अच्छा आप किसमिस नॉवल के लिए लिख रहे हैं? तो ये बोलते हैं किसमिस? कहते हैं हाँ, वो किसमिस मैगज़ीन में आप लिखते हैं ना। तब professor Shonku चौंक जाते हैं। कॉस्मोस को वो किसमिस कह रहा था, लेकिन ये बात उन्होंने किसी को भी नहीं बताई। फिर वो कैसे जान गया कि वो कॉस्मोस के लिए इस समय लिख रहे हैं? तभी वहाँ पर जो मैगज़ीन रखी हुई थी टेबल पर, उस पर एक अमेरिकन मिलियनेयर की फ़ोटो थी जिसका नाम मिस्टर पेट्रोस था। उसको देखकर मिस्टर नकुर जो थे, नकुर बाबू थे, वो कहने लगते हैं कि अजीब सा नंबर बोलने लगते हैं, three triple eight nine one seven one. तब पूछते हैं उनसे professor Shonku कि ये आप क्या बोल रहे हैं? वो बताते हैं कि मुझे दिखाई दे रहा है कि जो मिस्टर पेट्रोस हैं, इनका एक कमरा है जिसमें बीचों बीच उनका बेड पड़ा है और बेड के बगल में एक तिजोरी रखी है। उस तिजोरी का ये नंबर है जिससे तिजोरी खुलेगी और उसके अंदर बहुत सारे डॉलर्स के नोट गड्डी के गड्डी के अंदर रखे हैं। ये सब बातें सुनकर उनका इंटरेस्ट जाग जाता है नकुर बाबू में। बहुत ही इंटरेस्टिंग इंसान है ये। नकुर बाबू कहते हैं कि ये सब डेढ़ महीने से शुरू हुआ है। पहले उनके अंदर ऐसी कोई भी काबिलियत नहीं थी, लेकिन अब उन्हें लगता है कि उनके अंदर कुछ सुपर नेचुरल पावर्स आ चुकी हैं। वो बताते हैं कि एक दिन वो अपने आंगन में बैठे थे और तीन बिल्ली के बच्चे वहीं खेल रहे थे। बहुत तेज़ पानी बरस रहा था। उनकी माँ का देहांत बहुत पहले ही हो चुका था। उनकी दादी काफ़ी बीमार रहती थी और अंदर कमरे में लेटी हुई थी।
तभी उन्हें ऐसा प्रतीत हुआ Nakur Babu को कि एक आग का गोला नाचते हुए आंगन में आया। जैसे बिजली गिरती है वो आग के गोले के रूप में आई और जहां वो तीन बिल्ली के बच्चे घूम रहे थे वहीं आकर रुक गई। ये देख के उन्हें एक झटका लगा और वो बेहोश हो गए। जब उन्हें होश आया तो उन्होंने देखा कि वो तीन बिल्ली के बच्चे जो वहाँ खेल रहे थे वो मृत पड़े हैं। तुलसी का एक पौधा जल चुका है और वहीं पर एक और छोटा सा पेड़ था वो भी झुलस गया है। उसके बाद से ही जब ये किसी को देखते हैं तो उसके बारे में कुछ उन्हें महसूस होता है, धुंधला सा दिखाई देने लगता है। और सिर्फ यही नहीं, कभी-कभी वो फ्यूचर में घटित होने वाली कोई घटना का धुंधला सा रूप भी देखते हैं और साथ ही साथ वो दूसरे को हिप्नोटाइज भी कर सकते हैं। फिर वो जो कहेंगे सामने वाला उसी को इमेजिन करेगा। ये सब बातें सुन के लगता है professor Shonku को कि ये कुछ ज़्यादा ही अपने बारे में बढ़ा चढ़ा के बता रहे हैं। तो कह रहे अच्छा आप हिप्नोटाइज भी कर लेते हैं। तब ये कहते हैं Nakur Babu कि देखिए उधर मेज़ पे क्या रखा है। professor Shonku देखने लगते हैं, वो वो मेज़ तो खाली पड़ी थी। तभी उन्हें अचानक लगता है कि वहाँ पर एक मेटल की बुद्ध भगवान की मूर्ति खड़ी है, लेकिन कुछ ही देर में वह गायब हो जाती है। बताते हैं उन्हें Nakur Babu कि ये बुद्ध की जो मूर्ति है ये इन्होंने किसी लॉयर के घर में देखी थी। इन्होंने इमेजिन किया उस मूर्ति के बारे में और तभी मिस्टर Shonku को वह मूर्ति उस टेबल पे दिखाई देने लगी। वो सिर्फ एक भ्रम था, वो मूर्ति वहाँ पे नहीं थी। ये सब देख के professor Shonku आश्चर्यचकित रह जाते हैं, क्योंकि उन्हें हिप्नोटाइज करना आसान नहीं था। इसके पहले सिर्फ एक चाइनीज़ मैजिशियन थे जिनका नाम ची चिंग था, उन्होंने ही उन्हें हिप्नोटाइज किया था। अब ये पूछने लगते हैं मिस्टर Nakur से उनके बारे में कि वो कहाँ रहते हैं, क्या करते हैं और वो उनके बारे में और क्या बता सकते हैं या फिर उन्हें ऐसे और क्या एक्सपीरियंसेस हुए हैं। बताते हैं Nakur Babu कि वो कैलकाटा से कुछ दूरी पर रहते हैं और उनके जो पिता थे उनका दिमाग भी बहुत तेज़ था। अगर वो कोई भी एपिक एक बार सुन लेते थे महाकाव्य तो उन्हें कंठस्थ याद हो जाती थी, लेकिन उनके अंदर कोई ऐसी खासियत नहीं थी। फिर वो कहते हैं professor Shonku से कि उन्होंने कुछ दिन पहले उन्हें भी अपने सपने में देखा था। professor Shonku चौंक जाते हैं, कहते हैं लगभग पंद्रह दिन पहले उन्होंने देखा कि साओ पाउलो, जो कि एक बहुत बड़ा शहर है ब्राज़ील का, वहाँ के एक होटल में बैठे हुए हैं मिस्टर Shonku और एक मोटा लंबा चौड़ा सा आदमी उन्हें घूर रहा है और कुछ बातें कर रहा है। ये जो मिस्टर Nakur हैं इन्हें वो आदमी ठीक नहीं लगा। इन्हें ऐसा लगा कि professor Shonku की जान को खतरा है उस आदमी से।
professor Shonku कहते हैं कि ना वो कभी ब्राज़ील गए हैं, ना वो साओ पाउलो जैसे शहर के बारे में कुछ जानते हैं। तब वो बताते हैं मिस्टर नकुर उनको कि नहीं, आपको सफ़ेद रंग के लिफाफे में बहुत जल्दी एक इनविटेशन आएगा। उस इनविटेशन को आप नकार नहीं सकेंगे क्योंकि उसमें इतना ज़्यादा आपको अपना फ़ायदा दिखाई देगा। आप जब वहाँ जाएंगे तो उस कमरे में आपको एक मोटा लंबा चौड़ा सा आदमी मिलने आएगा, लेकिन उस आदमी से आपको ख़तरा है, ये मैंने सपने में देखा है और आप हमारे भारत की शान हैं, हम नहीं चाहते कि आपको किसी भी तरह का नुकसान पहुँचे, इसीलिए मैं आपसे ये बात बताने के लिए आया हूँ। ये सब बात सुन के professor Shonku थोड़े आश्चर्य में पड़ जाते हैं। उन्हें लगता है कि अगर कुछ दिन में सच में ऐसा इनवाइट आ जाता है ब्राज़ील की किसी कंट्री से तो वो मान जाएंगे Nakur Babu की सच में उनके अंदर एक सुपर नेचुरल पावर है। ये कह के Nakur Babu उठ जाते हैं और जाने लगते हैं। तब उनसे कहते हैं professor Shonku कि मैं आपसे फिर दोबारा मिलना चाहूँगा, आप अपना एड्रेस मुझे दे दीजिए और क्या मैं अगर कभी किसी मीटिंग में गया या सेमिनार में गया तो आप मेरे संग चलना चाहेंगे, क्योंकि मुझे ज़्यादातर दो टिकट्स मिलते हैं प्लेन के रुकने के, लेकिन मैं अकेले ही जाता हूँ तो वो टिकट वेस्ट ही हो जाता है। मिस्टर नकुर कहते हैं कि हाँ, उन्हें शॉर्ट हैंड लिखने आता है, वो उनके सेक्रेटरी बन के ज़रूर उनके साथ जाना चाहेंगे। ये कह के मिस्टर नकुर अलविदा लेते हैं और चले जाते हैं। इन सब बातों को एक हफ़्ता बीत जाता है और तारीख आ जाती इक्कीस जून की, जब मुलाकात होती है professor Shonku की अपने जिगरी दोस्त मिस्टर सॉन्डर्स से और मिस्टर क्रोल से। वो उन्हें बताते हैं Nakur Babu के बारे में कि किस तरह से उनके अंदर सुपर नेचुरल पावर्स हैं, वो फ्यूचर तो देख ही सकते हैं, टेलीपैथी से बहुत कुछ बता सकते हैं, साथ ही वो जब किसी से मिलते हैं तो उसके पास्ट के बारे में या उसके फ्यूचर के बारे में कुछ अनएक्सपेक्टेड सा प्रेडिक्ट भी कर लेते हैं। अब ये लोग भी बहुत ज़्यादा उत्सुक हैं Nakur Babu से मिलने के लिए। दिन आ जाता है चौबीस जुलाई का, जब एक चिट्ठी आती है Shonku बाबू के पास। वो किसी मिस्टर सोलोमन नाम के आदमी की है जो एक बहुत बड़ा व्यापारी है। वो उनको चिट्ठी में बताता है कि वो उनसे उनके तीन पेटेंट खरीदना चाहता है। ये एक इन्वेंटर थे, इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे कई इन्वेंशंस किए थे। उन इन्वेंशंस में से वो तीन इन्वेंशंस अपने नाम पर पेटेंट कराना चाहता है, जिसके लिए वो उनको seventy five thousand dollars cash या जैसे भी वो चाहें देखने को तैयार है। अब ये जो मिस्टर Shonku थे, इन्होंने जो भी अपने बनाए थे इन्वेंशंस, वो सब मैन मेड थे, हाथ से बनाए थे उन्होंने। उन्हें शक है कि क्या मशीन इस तरह के इन्वेंशंस बना सकती है। जो तीन इन्वेंशंस मिस्टर सोलोमन ख़रीदना चाहते थे, उसमें से पहली थी एनीहिलिन गन। एनीहिलिन गन एक ऐसी गन थी जिसको चलाने पर सामने वाला आदमी गायब हो जाएगा, मतलब वो मरेगा नहीं, खून नहीं बहेगा, बस वो हवा में वैनिश हो जाएगा। दूसरा इनका इन्वेंशन था मिरेकुलर पिल्स। मिरेकुलर पिल्स जैसे नाम से बताती है, चमत्कारी गोलियां थीं। ये कोई भी बीमारी ठीक करने का दावा करती थी। और तीसरा था एक ओमनियोस्कोप। ओमनियोस्कोप जो था वो कॉम्बिनेशन था टेलीस्कोप, एक्सरे का और माइक्रोस्कोप का, और ये इतने छोटा सा था कि आप इसको अपने चश्मे लगा, में लगाकर पहन सकते थे। तो ये तीन इन्वेंशन थे इनके जिसको ये ख़रीदना चाहते थे। मिस्टर सोलोमन उनकी मुंह मांगी कीमत देने को तैयार थे, लेकिन उसके जवाब में professor Shonku लिखते हैं कि नहीं, वो अपने इन्वेंशंस उनको बेचना नहीं चाहते, पेटेंट कराना नहीं चाहते हैं। दो अक्टूबर को Nakur Babu वहाँ पे आ जाते हैं। इस बार Nakur Babu में आश्चर्यजनक बदलाव थे। वो देखने में काफ़ी स्मार्ट लग रहे थे, उन्होंने अच्छे कपड़े भी पहने हुए थे और पहले से उनका लुक भी काफ़ी चेंज था। उनको लेके जाते हैं professor Shonku और तीन सूट उनके लिए सिलने को देते हैं, जिससे वहाँ पर उनका ड्रेसिंग सेंस अच्छा रहे। और उन्हें ब्राज़ील के बारे में काफ़ी किताबें भी देते हैं जो वहीं की लोकल लाइब्रेरी से इन्होंने बोरो की थी। और Nakur Babu उन किताबों में से कई फ़ोटोग्राफ्स और काफ़ी कुछ जानकारी हासिल करते हैं। दस अक्टूबर को ये निकल जाते हैं साओ पाउलो के लिए। साओ पाउलो में जिस होटल में ये रुकते हैं वो काफ़ी बड़ा होटल था, शहर के बीचों बीच था और वहाँ पे कई इन्वाइटीज़ थे, बहुत से साइंटिस्ट थे। professor Shonku बहुत ही एक्साइटेड थे क्योंकि जो वहाँ पे इनका डिस्प्ले हॉल था उसमें इनके कई इन्वेंशंस को रखा गया था। वहीं इनकी मुलाकात होती है मिस्टर सॉन्डर्स और मिस्टर क्रोल से भी, जो इनके जिगरी दोस्त हैं। अब जैसे ही मिस्टर क्रोल को Nakur Babu से मुलाकात होती है तो Nakur Babu उनको देखते ही कहते हैं 1932 एल्प्स की पहाड़ियाँ, पैर फिसलता है और फिर एक दुखद घटना घटती है। ये बात सुनकर क्रॉल बाबू शॉक्ड हो जाते हैं। वो अजीब तरह से Nakur Babu को देखने लगते हैं। फिर जब उनसे पूछा जाता है तो मिस्टर क्रॉल कहते हैं कि हाँ, ऐसा हुआ था। एल्प्स की पहाड़ी पर वो अपने दोस्तों के संग चढ़ रहे थे, उनका पैर फिसल गया था। उनके दो दोस्तों ने उनकी जान बचाई, लेकिन इसमें उनके दोनों दोस्त मारे गए थे। ये सच में एक बहुत ही दुखद घटना थी, वो ज़िंदगी भर इसको नहीं भूल सकते। professor Shonku कहते हैं कि तुमने कभी भी इस घटना का उल्लेख हम लोग से नहीं किया। तो वो कहते हैं वो इतना इनका ख़राब पार्ट है ज़िंदगी का कि वो उसको याद करना नहीं चाहते, क्योंकि उनके दो जिगरी दोस्त इसमें मर गए थे। अब ये Nakur Babu को बहुत ध्यान से देखते हैं। मिस्टर क्रोल कहते हैं कि हाँ, इस इंसान में ज़रूर कोई सुपर नेचुरल पावर है, क्योंकि ऐसी छुपी हुई बात जो वो जल्दी किसी से शेयर नहीं करते, उनको देखते ही Nakur Babu ने कैसे बता दी।
वहीं कॉन्फ्रेंस में मुलाकात होती है professor Shonku की मिस्टर लोबो से। मिस्टर लोबो जो इंचार्ज हैं इस पूरे सेमिनार के, वो बोलते हैं मिस्टर लोबो से कि जब सेमिनार ख़त्म हो जाएगा तीन दिन का तो वो ब्राज़ील को घूमना चाहेंगे, उनके जंगलों को खास करके वो एक्सप्लोर करना चाहेंगे। मिस्टर लोबो कहते हैं ज़रूर वो सारे मिलकर जंगल को एक्सप्लोर करने के लिए अवश्य चलेंगे। बारह अक्टूबर को जब कॉन्फ्रेंस का आखिरी दिन है, उसके बीच में ये घूम फिर भी आते हैं तीनों दोस्त। Nakur Babu अपनी सीमाएं जानते थे, वो ज़्यादातर अलग अलग अपने कमरे में ही रहते थे, वो ज़्यादा इन लोग से घुलते मिलते नहीं थे। जब professor Shonku अपने कमरे में जाते हैं तो कोई उनसे मिलने आता है। वहाँ पर आते हैं एक बहुत लंबा चौड़ा ऊंचे कद का और स्थूल शरीर का आदमी जिसका नाम है मिस्टर सोलोमन। मिस्टर सोलोमन वही इंसान है जिन्होंने चिट्ठी लिखी थी गिरिडीह में professor Shonku को और पचहत्तर हज़ार डॉलर देने का उनको लालच दी थी कि वो सारे अपने जो भी इन्वेंशंस हैं उनको बेच दें, पेटेंट करा लें। अब ये आते हैं सोलोमन, मिस्टर सोलोमन, और कहते हैं कि अगर इन्हें रकम कम लगी है तो उन तीनों इन्वेंशंस के लिए वो एक लाख डॉलर दे सकते हैं। अगर चाहें professor Shonku तो ये रकम और बढ़ाई जा सकती है। professor Shonku कहते हैं कि नहीं, उन्हें विश्वास नहीं है कि ये जो उनके इन्वेंशंस है ये मशीन से उसी रूप में बन पाएंगे कि नहीं, ये तो हैंडमेड है, इसीलिए वो गलत तरीके से अपने इन्वेंशंस को पेटेंट नहीं कराना चाहते। माहौल थोड़ा गर्म हो जाता है, मिस्टर सोलोमन को थोड़ा नाराज़गी हो जाती है professor Shonku से। तभी कमरे में कॉल बेल बजती है और आते हैं वहाँ Nakur Babu. Nakur Babu माहौल देखते हैं तो वहीं ठिठक जाते हैं। वो मिस्टर सोलोमन को बहुत तीखी नज़रों से कह देखते हैं और फिर कहते हैं el Dorado. ये बोल के वहाँ से वो चले जाते हैं और मिस्टर सोलोमन की आंखें बिल्कुल फटी की फटी रह जाती हैं। professor Shonku समझ नहीं पाते कि मिस्टर सोलोमन el Dorado का नाम सुन के इतने चौंक क्यों गए। तब मिस्टर सोलोमन कहते हैं कि जिस क्षण Nakur Babu कमरे में आए वो el Dorado के बारे में ही सोच रहे थे, Nakur Babu ने उनका मन कैसे पढ़ लिया। खैर, ये बातें ख़त्म हो जाती हैं और वापस से टॉपिक आ जाता है पेटेंट लेने का। मिस्टर सोलोमन आखिरी शर्त रखते हैं, कहते हैं कि अगर आप चाहें तो मैं दो लाख डॉलर तक देने को तैयार हूँ और आप अपना ये जो तीनों इन्वेंशंस हैं मुझे पेटेंट करने दीजिए। लेकिन Shonku बाबू तैयार नहीं होते। फिर मिस्टर सोलोमन थोड़ी नाराज़गी के साथ ही कमरे से चले जाते हैं। उसी रात लगभग ढाई बजे फिर से Shonku, professor Shonku के दरवाजे पे हल्की सी दस्तक होती है और वहाँ उनसे Nakur Babu मिलने आते हैं। दबी हुई आवाज़ में वो कहते हैं professor Shonku से कि आपके इन्वेंशंस को खतरा है।
मिस्टर लोबो और मिस्टर सोलोमन मिलकर एक हो गए हैं और गलत तरीके से वो उस एग्जीबिशन हॉल में गए हैं और जो पेपर्स थे इन्वेंशन के, जिसमें सारी डिटेल्स लिखी होती हैं कि किस तरह से ये बना है सामान, उसको उन्होंने चुरा लिया है और ऊपर के हॉल में एक ज़ेरॉक्स मशीन रखी है जिससे फटाफट ये कॉपी निकाल रहे हैं और उससे एक तरह से चोरी कर रहे हैं आपके इन्वेंशंस की। ये सब बातें सुनकर professor Shonku को विश्वास नहीं होता Nakur Babu पे। उन्हें मिस्टर लोबो पे बहुत विश्वास था। वो कहते हैं नहीं, मिस्टर लोबो इस तरह की घटिया हरकत कभी नहीं कर सकते और वो कहीं भी नहीं जाते कुछ भी पता करने। लेकिन एक चिंता उनके मन में समा जाती है कि अगर ये बात सच हो गई तो उनकी ज़िंदगी भर की मेहनत बर्बाद हो जाएगी। खैर, रात बीत जाती है। सुबह फिर से जल्दी से professor Shonku जाते हैं उस एग्जीबिशन हॉल में और देखते हैं कि उनके सारे कागज़ सही सलामत रखे हैं। उन्हें लगता है कि Nakur Babu उन्हें भड़का रहे हैं मिस्टर सोलोमन और मिस्टर लोबो के अगेंस्ट, और उन्हें Nakur Babu के ऊपर अब शक होने लगता है कि क्या ये आदमी बहरूपिया है, क्या वो उन्हें किसी परेशानी में डालने के लिए तो यहाँ नहीं आया। खैर, professor Shonku चले जाते हैं ब्राज़ील घूमने के लिए, साओ पाउलो शहर घूमने के लिए, और जब लौटते हैं तो देखते हैं कि Nakur Babu मिस्टर लोबो और मिस्टर सोलोमन के साथ बड़ी गहन विचार कुछ व्यक्त कर रहे हैं सोफे पे बैठ के। उन्हें अच्छा नहीं लगता इस तरह Nakur Babu का बात करना इन दोनों लोगों से। दोनों बहुत ही आश्चर्यचकित होकर उनकी बातें सुन रहे हैं। उनको वो el Dorado शहर के बारे में ना जाने कौन सी मनगढ़ंत कहानियाँ बता रहे हैं कि किस तरह वह सोने का शहर शहर था। अब कहते हैं मिस्टर सोलोमन की el Dorado शहर जो है, मीन्स जो छुपा हुआ एक सोने का शहर है ब्राज़ील के कहीं जंगलों में, और सालों से लोग उसे खोज रहे हैं कि उसमें इतना सोना है जो हम लोग की सोच के भी परे है। 200 वर्ष से इनके जितने भी पूर्वज रहे हैं, मिस्टर सोलोमन किंग के दादा परदादा, वो सब el Dorado की खोज में ब्राज़ील आए हैं और अपनी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा इन्होंने इसकी खोज में व्यतीत कर दिया है। जब Nakur Babu ने el Dorado का उस दिन नाम लिया तब इनका इंटरेस्ट जाग गया और Nakur Babu ने इतना अच्छा डिस्क्रिप्शन दिया है el Dorado शहर का, ना जाने कैसे उनको ये लोग फैसिनेट हो गए हैं और इनका प्लान बन गया है कि Nakur Babu उनको el Dorado शहर भी दिखाएंगे, वो कहाँ पर है, ब्राज़ील के जंगलों में। ये सब बातें सुनकर professor Shonku को बहुत गुस्सा आता है और Nakur Babu से अकेले में बातें करते हैं कि क्यों उन्होंने इस तरह से मनगढ़ंत कहानियाँ सुनाई हैं उन लोग को। तो Nakur Babu कहते हैं कि दरअसल मिस्टर सोलोमन ने उन्हें बहुत बड़ी लालच दी थी, पाँच हज़ार डॉलर की। इतना रुपया उन्होंने एक साथ अपनी ज़िंदगी में कभी भी नहीं देखा। उनकी दादी को एक लाइलाज बीमारी है, लेकिन उसकी दवाई यहाँ पर ब्राज़ील में मिल सकती है। दवाई बहुत महंगी है, वो कभी अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन पाँच हज़ार डॉलर अगर उन्हें मिल जाते हैं तो उनकी दादी कुछ साल और ज़िंदा रह पाएंगी। उनकी दादी के अलावा उनका कोई भी नहीं है।
ये सारी बातें सुन के professor Shonku कुछ भी नहीं कहते, लेकिन उन्हें Nakur Babu की ये हरकत बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। Nakur Babu बताते हैं कि अगले ही दिन वो लोग निकल जाएंगे एक्सपीडिशन पे और उन्हें वो el Dorado शहर कहाँ पर है वो बता देंगे। बस उसके बाद उनका काम ख़त्म हो जाएगा, उन्हें वो पाँच हज़ार रुपये, पाँच हज़ार डॉलर्स मिल जाएंगे। थोड़े अनमने मन से ही professor Shonku अपने दोनों दोस्त मिस्टर क्रोल और मिस्टर सॉन्डर्स के साथ निकल जाते हैं ब्राज़ील के जंगल घूमने। इनका साथ देते हैं मिस्टर लोबो और साथ में इनका टूरिस्ट गाइड। ब्राज़ील के जंगलों की खूबसूरती देखते ही बनती है। वहाँ के एग्जॉटिक फल, फूल, पेड़, प्लांटेशन को देखकर professor Shonku और इनके दोस्त आश्चर्यचकित हैं, लेकिन साथ ही साथ एक खतरा भी जंगल में हर समय मंडरा रहा है। वहाँ पर बसने वाले कई जंगली जानवर, सांप हैं, बिच्छू, जहरीले स्पाइडर्स हैं, कई ऐसे कीट मकोड़े हैं जो खतरा साबित हो सकते हैं किसी भी क्षण। रात को इनका टेंट लगता है, ये सारे सो जाते हैं। जंगली जानवरों की आवाज़ें इनके कानों में लगातार आ रही हैं, लेकिन ट्रैवल गाइड के साथ ये सारे सुरक्षित महसूस करते हैं। तभी रात में लगभग ढाई तीन बजे बहुत तेज़ किसी के चीखने की आवाज़ आती है। सारे अपने अपने टेंट से बाहर निकलते हैं। ट्रैवल गाइड तुरंत दौड़ता है चीखने की जहाँ से आवाज़ आई होती है, वो आवाज़ मिस्टर लोबो की थी। मिस्टर लोबो की हालत बहुत ख़राब थी। वो कहते हैं कि अब वो ज़िंदा नहीं रह पाएंगे, वो कुछ ही क्षण में मर जाएंगे क्योंकि किसी जहरीले कीड़े ने उन्हें काट लिया है। ट्रैवल गाइड देखता है कि उनके पैर पर एक जहरीले स्पाइडर ने काट लिया है। वो गए थे रात में पेड़ों के पीछे, तब अचानक इनकी घड़ी इनके हाथ से छूट गई। जब ये घड़ी उठाने के लिए झुके तो इनका पैर पड़ गया स्पाइडर्स के, जो वहाँ पे उनका घर था स्पाइडर का पूरा, उसके ऊपर। बस एक जहरीले स्पाइडर ने इनके पैर में काट लिया। उसका जहर इतना तेज़ नहीं था जिससे मिस्टर लोबो की डेथ हो जाए, लेकिन मिस्टर लोबो बहुत ही ज़्यादा डर जाते हैं और वो कहते हैं कि मरने के पहले वो अपना एक जुर्म कबूल करना चाहते हैं। तब पूछते हैं professor Shonku, कौन सा जुर्म ऐसा तुमने कर दिया जो मरने समय तुमको इतनी चिंता हो रही है उसकी? तो वो कहते हैं, मैंने आपको धोखा दिया है। उस रात जब सेमिनार ख़त्म हुआ था तब जो आपके इन्वेंशन से उसके कागज़ मैंने मिस्टर सोलोमन के कहने पर चुराए थे, उन्होंने मुझे अच्छी खासी मोटी रकम दी थी इसके लिए, और सारे ज़ेरॉक्स करके मैंने वापस रखे थे। ये बात सुन के professor Shonku को Nakur Babu की ये बात याद आती है। Nakur Babu जिसके ऊपर वो संदेह कर रहे थे कि शायद वो बहरूपिया हैं, सच में वो तो उनके बहुत हमदर्द थे, उनके पक्के दोस्त थे, जो उनकी मदद करने के लिए रात में भी वहाँ आए थे। वो कहते हैं मिस्टर लोबो से कि तुमने मेरी ज़िंदगी भर की मेहनत बर्बाद कर दी।
इस तरह से धोखा देके। इनके दोनों दोस्त तो मिस्टर लोबो को जान से मारने ही चाहते थे, लेकिन ये कहते हैं कि नहीं, हम लोग लॉजिकल रूप से चलेंगे, इनके ऊपर केस करेंगे और इनसे हर्जाना वसूल करेंगे जो भी नुकसान उनको हुआ है। लेकिन जो नुकसान एक साइंटिस्ट को हुआ था, चोरी हुए थे जो उसके इन्वेंशंस, उसकी भरपाई कोई नहीं कर सकता। अब इन्हें Nakur Babu की बहुत चिंता होती है क्योंकि वो मिस्टर सोलोमन के साथ ना जाने कहाँ जंगलों में चले गए हैं। Nakur Babu की जान को शायद अब खतरा है क्योंकि el Dorado शहर पता नहीं बसता भी है या नहीं। कई लोग कहते हैं कि el Dorado जो था वो कोई शहर नहीं था, वो कोई ऐसा इंसान था जिसके पास बहुत सारा ज्ञान का ख़जाना था और जिसको लोग मिस्टुक कर लेते हैं कि वो ख़जाना जो है वो ऐसा सोना है, लेकिन ज्ञान का ख़जाना भी जो होता है वो बहुत बहुमूल्य होता है। अनमने मन से अगले दिन इन लोग अब ब्राज़ील के जंगलों से बाहर निकलने लगते हैं क्योंकि अब किसी का भी मन नहीं है और एक्सप्लोरेशन करने का। वहीं नदी के किनारे एक बड़ा सा एनाकोंडा सांप अचानक से झपट पड़ता है professor Shonku के ऊपर। ये बहुत तेज़ डर जाते हैं, तभी वो सांप अचानक गायब हो जाता है और हंसते हुए आते हैं वहाँ Nakur Babu. वो Nakur Babu को देख के बहुत प्रसन्नचित हो जाते हैं कि Nakur Babu जिंदा हैं, वो मरे नहीं हैं, और एक चॉपर उनको वहाँ पे उतारने आया था। कोई समझ नहीं पाता कि Nakur Babu के पास चॉपर कहाँ से आ गया और इस तरह से हंसते हुए वो जंगलों के बीचों बीच उन्हें कहाँ से मिल गए। तब Nakur Babu बताते हैं कि ये जो सांप एनाकोंडा था वो इमेजिनेशन से उन्होंने मीन्स उनको हिप्नोटाइज करके उनके सामने ले आए थे, कोई सांप वहाँ पे नहीं था और सिर्फ एक भ्रम पैदा किया था उन्होंने एनाकोंडा सांप का, जिससे professor Shonku इतना डर गए। अब Nakur Babu पूरी बात बताते हैं। वो बताते हैं कि उन्होंने इसी तरह से भ्रम पैदा किया मिस्टर सोलोमन के आगे। जंगल के बीचों बीच जाके उन्होंने ऐसा भ्रम दिखाया कि पूरा el Dorado शहर जंगलों के बीचों बीच बसा है और उन्होंने पहले ही शर्त रख दी थी मिस्टर सोलोमन के साथ कि जैसे ही el Dorado शहर उन्हें दिख जाएगा वैसे ही वो तुरंत Nakur Babu को पाँच हज़ार डॉलर दे देंगे, साथ ही वो सारे कागज़ दे देंगे जो उन्होंने धोखे से professor Shonku के ज़ेरॉक्स कराए थे। इस तरह जैसे ही चौपर से उन्हें वो भ्रम दिखाई दिया, el Dorado शहर का चमकता हुआ शहर दिखाई दिया, वैसे ही उन्होंने Nakur Babu को पाँच हज़ार डॉलर दे दिए, साथ ही सारी चोरी से ज़ेरॉक्स कराए हुए professor Shonku के कागज़ दे दिए। और professor Shonku की मदद करने के लिए Nakur Babu ने एक चाल और चली। मिस्टर सोलोमन को तो जंगलों में उतार दिया और चॉपर जो था उसके जो पायलट था उसका, उसको दो हज़ार डॉलर दिए और कहा कि सेफली हम लोग को तुम मुझे और मेरे दोस्तों को साओ पाउलो शहर के उसी होटल तक पहुंचा दो। इस तरह से वो चॉपर में बैठ के सारे दोस्त वो कागज़ भी मिल जाते हैं इनके और उन्हें पाँच हज़ार में से तीन हज़ार डॉलर ही मिलते हैं Nakur Babu को। पहुंच जाते हैं सेफली साओ पाउलो के उस होटल में, जहां से सब अपने अपने डेस्टिनेशन के लिए निकल जाते हैं।
कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग थी, आपको कैसी लगी ज़रूर बताएँ। कहानी इंटरेस्टिंग लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और सुनते रहें ऐसी इंटरेस्टिंग कहानियाँ। जुड़े रहें मेरे चैनल से। Thanks for listening, bye for now.